ओम श्री गणेशाय नमः। नमस्कार मित्रों, आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि जिन लोगों का नाम इंग्लिश अल्फ़ाबेट के C अक्षर से शुरू होता है, जैसे कि चिंटू, चंदन, चंद्रलोक या फिर इस दुनिया में C नाम वाले लोग बहुत ज़्यादा हैं, तो इन लोगों के जीवन में साल 2022 एवं साल 2023 में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। अगर आप ये जानना चाहते हैं तो आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे हरे हरे महादेव कमेंट कर दें। मित्रों, यदि आप अपने जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में पर्सनली यदि आप मेरे से बात करना चाहते हैं तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर मेरा WhatsApp number है, जिस नंबर पर यदि आप मैसेज करते हैं तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुने।
मित्रों, अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप लिंक पर क्लिक करें और इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर लें। तो अब हम आगे बढ़ते हैं।
मित्रों, इस वीडियो में आगे मैं आपसे बात करने वाला हूं कि साल 2022 और साल 2023 में C नाम वाले लोगों का शिक्षा, इन लोगों का कार्य क्षेत्र, इन लोगों का आर्थिक जीवन, इनका सेहत और इसके अलावा इन लोगों का घर परिवार एवं इसके अलावा और भी बहुत सारी बातें हैं जो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुने। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके शिक्षा, आपके पढ़ाई लिखाई के बारे में। दोस्तों, आप में से जो भी जातक, जो भी दर्शक विद्यार्थी हैं, छात्र हैं, तो आने वाले दो वर्षों में आपके पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में आपके समय का साथ, आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा।
आने वाले समय में यदि आप अपने पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में मेहनत करते हैं, परिश्रम करते हैं, तो आपके पढ़ाई लिखाई में आपके भाग्य का साथ आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। आप में से जो भी जातक, जो भी दर्शक पढ़ाई लिखाई के कारण अपने घर से बाहर जाना चाहते हैं या पढ़ाई लिखाई के कारण जो भी दर्शक, जो भी जातक विदेश यात्रा करना चाहते हैं, तो आने वाले समय में आपको विदेश जाने का मौका अवश्य मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय से पहले अगर आपके पढ़ाई लिखाई में कहीं कोई परेशानी था, आपके पढ़ाई लिखाई में यदि आपके घर वालों का साथ, आपके शिक्षक या आपके मित्रों का सपोर्ट अगर आपको नहीं मिल रहा था, तो आने वाले समय में यदि आप मेहनत करते हैं तो इन सबों का साथ, इन सबों का सपोर्ट आपको अवश्य मिलेगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक अनुसंधान विज्ञान के क्षेत्र में है, यानी कि जो भी जातक शोध के क्षेत्र में है, तो आने वाले समय में आप अपने शोध को पूरा करने में सफलता प्राप्त करेंगे, क्योंकि आपके शोध को पूरा करने में आपके समय का साथ, आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, आने वाले दो वर्षों में अगर आपके करियर की बात करें तो करियर के दृष्टिकोण से भी आपका आने वाला समय सामान्य तौर पे बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। आने वाले दो वर्षों में आपके करियर के क्षेत्र में आपको आगे बढ़ने का मौका बहुत ज़्यादा मिलेगा। आप में से जो भी जातक, जो भी दर्शक नौकरी करते हैं तो आने वाले दो वर्षों में आपके नौकरी में आपकी उन्नति होगी। आपके नौकरी के क्षेत्र में आपके बॉस का साथ, आपके बॉस का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक, जो भी दर्शक बेरोजगार हैं, जिन लोगों के पास नौकरी नहीं है, तो आने वाले समय में अगर आप नौकरी प्राप्त करना चाहते हैं, यदि आप नौकरी प्राप्त करने के लिए मेहनत करते हैं, परिश्रम करते हैं, तो आपको नौकरी अवश्य मिलेगी।
मित्रों, आप में से जो भी जातक नौकरी करने के लिए अपने घर से बाहर जाना चाहते हैं या फिर नौकरी करने के लिए जो भी लोग विदेश जाना चाहते हैं, तो साल 2022 एवं साल 2023 में आपकी ये तमन्ना अवश्य पूरी होगी। लेकिन मित्रों, आप में से जो भी जातक, जो भी दर्शक व्यापारी हैं, तो आने वाले समय में यदि आप अपने व्यापार के क्षेत्र में कोई भी लापरवाही करते हैं, यदि आप अपने व्यापार के क्षेत्र में किसी भी महत्वपूर्ण काम को अगर आप इग्नोर करते हैं, तो आपके व्यापार में, आपके व्यवसाय में आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। तो आने वाले दो वर्षों में आपको अपने व्यापार, अपने व्यवसाय के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा सावधानी बरतना होगा। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले दो वर्षों में आपका आर्थिक जीवन कैसा होगा। मित्रों, साल 2022 एवं साल 2023 में आपका आर्थिक जीवन सामान्य रहेगा, न ज़्यादा बेहतर न ज़्यादा खराब। मित्रों, आने वाले समय में यदि आप ज़मीन जायदाद में अपने पैसे को निवेश करते हैं तो ज़मीन जायदाद में निवेश करने के कारण आपको आर्थिक तौर पे मजबूती बहुत ज़्यादा प्राप्त होगा। मित्रों, आने वाले समय में अपने फिजूल खर्ची पे, अपने फालतू के खर्चों पे आपको ध्यान देना होगा। अपने फालतू के खर्चों पे आपको कंट्रोल करना होगा, क्योंकि आपके आने वाले समय के लिए यह बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी और आवश्यक है। मित्रों, आप में से जो भी जातक शेयर मार्केट से जुड़े हैं तो साल 2022 एवं साल 2023 में शेयर मार्केट के कारण आपका आर्थिक जीवन बहुत ज़्यादा मजबूत होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आप धन संपत्ति का निवेश करना चाहते हैं तो आपका निवेश यदि लंबे समय के लिए होता है तो इस निवेश के कारण आने वाले समय में आपको आर्थिक तौर पे मजबूती बहुत ज़्यादा प्राप्त होगा। वैसे आने वाले समय में यदि आपके सेहत की बात करें तो सेहत के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय सामान्य से थोड़ा सा नीचे है।
आने वाले समय में यदि आपके सेहत में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या हो तो उस परेशानी को, उस समस्या को इग्नोर करने से आपको बचना होगा। आने वाले समय में आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति, अपने सेहत के प्रति बहुत ज़्यादा सावधानी बरतना होगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक, जो भी दर्शक नशा पान करते हैं, धूम्रपान करते हैं या शराब का सेवन करते हैं तो आने वाले समय में इन चीज़ों को आपको छोड़ना होगा, इन चीज़ों को आपको त्यागना होगा, क्योंकि आपके सेहत के लिए यह बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी और आवश्यक है। मित्रों, आने वाले समय में अनहेल्दी भोजन के कारण आपको एलर्जी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। तो आने वाले समय में अपने रहन सहन, अपने खान पान के प्रति आपको बहुत ज़्यादा सावधानी बरतना होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके घर परिवार की बात करें तो आपका पारिवारिक जीवन सामान्य रहेगा, न ज़्यादा बेहतर न ज़्यादा खराब। मित्रों, आने वाले समय में ऐसी संभावना है कि आपके घर परिवार में कोई मांगलिक कार्य यानी कि कोई शुभ काम होगा, जिस शुभ काम को पूरा करने में आपके घर परिवार के सभी लोग एकजुट होकर उस काम को पूरा करेंगे। मित्रों, आने वाले समय में आपके घर परिवार में छोटी मोटी बातों के कारण घर परिवार का माहौल, घर का वातावरण बहुत ज़्यादा खराब होगा। छोटी मोटी बातों के कारण आपके घर परिवार के लोग आपस में तनाव पैदा कर लेंगे, जिस कारण से आपका पारिवारिक जीवन बहुत ज़्यादा खराब होगा। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में किस टोटके को आजमाने के बाद आपका समय बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर बनाने के लिए आपको सोमवार के दिन शिवलिंग पर जल चढ़ाना होगा। अगर आप ऐसा करते हैं, सोमवार के दिन यदि आप शिवलिंग पर जल चढ़ाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा।
तो यही था आपके आने वाले समय का rashifal. तो आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय बाबा भैरव कमेंट कर दें। इस वीडियो को आप व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद। जय सिया राम।